जय हिंद दोस्तों, मैं सौरभ और स्वागत है आपका आपके चैनल EARTH GS पर। जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो डायरेक्ट यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं EARTH GS by SAURABH KUSHWAHA। वहां आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको डेली के वीडियोस और मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक हैं आपके 2021 के वो मिलते रहें। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जो अवार्ड हैं 2021 के पूरे, उनके विनर और अवार्ड। और याद रखिएगा इसका जो पीडीएफ फॉर्म है आपको ये टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा, तो यहाँ पर आप ऐड हो सकते हैं। बढ़ते हैं टॉपिक पर। तो पहला नाम आया लोह कीन यू. ये जो लोह कीन यू हैं इन्होंने बी डब्ल्यू एफ चैम्पियनशिप 2021 पुरुष एकल में विजय हासिल करी। याद रखिएगा ये जो लोह कीन यू हैं ये सिंगापुर के हैं। कहाँ के निवासी हैं? सिंगापुर के। और बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की बात हो रही है तो इन्होंने बी डब्ल्यू एफ यानी badminton world federation world championship का खिताब जीता है। और याद रखिएगा महिलाओं की बात करी जाए तो जिन्होंने ये प्रतियोगिता जीती है, नाम उनका अकाने यामागुची, नाम उनका अकाने यामागुची। और ये भी आपकी किस देश की हैं? जापान की। तो दोनों ही मेल और फीमेल में आपका बी डब्ल्यू एफ चैंपियनशिप जो इस बार जीती है वो किस देश ने जीती है? जापान ने। नेक्स्ट नाम है दिव्या हेगड़े। ये जो दिव्या हेगड़े हैं इन्हें संयुक्त राष्ट्र महिला पुरस्कार 2021 मिला है। और याद रखिएगा किस लिए मिला है? नेतृत्व प्रतिबद्धता के लिए। और याद रखिएगा ये जो पुरस्कार है संयुक्त राष्ट्र महिला पुरस्कार, ये किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो संस्था का नाम भारतीय उद्योग परिसंघ। तो भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा दिव्या हेगड़े को 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र महिला पुरस्कार। नेक्स्ट है नाम आईआईटी रुड़की। आईआईटी रुड़की को इस बार जो पुरस्कार मिला है वो है औद्योगिक नवाचार पुरस्कार 2021 में। और याद रखिएगा पिछले साल आईआईटी रुड़की को आपका द मोस्ट इनोवेटिव इंस्टीट्यूट का पुरस्कार भी मिला है। तो लास्ट ईयर आपका जो द मोस्ट इनोवेशन आपका इंस्टीट्यूट रहा वो भी आईआईटी रुड़की रहा, और इस बार औद्योगिक नवाचार पुरस्कार दोनों ही आईआईटी रुड़की को। नेक्स्ट है एम्मा रादुकानु। ये जो एम्मा रादुकानु हैं इन्होंने टॉम डेली और एडम पीटी, इन दोनों लोगों को हराकर जो तैराकी है उसमें अवार्ड जीता था। तो इस कारण इन्हें BBC sports personality of the year पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है। याद रखिएगा सेकंड नंबर पर टॉम डेली रही थी और थर्ड नंबर पर एडम पीटी और एम्मा रादुकानो फर्स्ट नंबर पर। नेक्स्ट है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, याद रखिएगा शॉर्ट में नाम इसका सेल। सेल संस्था को जो मिला इस बार गोल्डन पिकॉक प्रबंधन पुरस्कार मिला 2021 के लिए। और अगर सेल की बात करी जाए तो स्थापना कब हुई थी? 19 जनवरी उन्नीस सौ चौवन और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो नई दिल्ली में। और अगर आपसे सीईओ पूछे जाए तो नाम उनका सोमा मंडल। तो याद रखना है आपको, सेल को पुरस्कार मिला इस बार गोल्डन पिकॉक प्रबंधन पुरस्कार। और याद रखना है ये जो पुरस्कार है ये पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है, जल प्रबंधन, वायु पोल्यूशन जो आपका रोकने के लिए, और जो एयर होती है उससे कार्बन को अलग करने की तकनीक इन्होंने खोजी थी, तो इस कारण इसको ये अवार्ड प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है अवनी लेखरा। याद रखिएगा पैरालंपिक जो आपके गेम्स हुए हैं रिसेंटली, उनमें स्पोर्ट्स अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का सम्मान अवनी लेखारा को मिला है। और इन्होंने जो टोक्यो ओलंपिक हुए थे आपके, उनमें पहला पदक भारत को जिताया था। और याद रखिएगा पैरालंपिक के खेलों में एक संस्करण में दो पदक जीतने वाली ये पहली महिला बनी है। अकेले इन्होंने एक जो ओलंपिक है उनमें दो पदक जीते और नाम उनका अवनी लेखारा। और इस बार पैरालंपिक स्पोर्ट्स अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का सम्मान भी। नेक्स्ट है कुमार मंगलम बिरला। ये जो आपके कुमार मंगलम बिरला हैं ये पहले ऐसे भारतीय हैं जिन्हें एक प्राइज़ प्रदान किया गया, एक सम्मान मिला है, नाम उसका global entrepreneur of the year 2021। इनको पहली बार पहले नंबर पे आपके इंडियन हैं जिन्हें ये सम्मान मिला है। तो अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पर। नेक्स्ट है लुइस हैमिल्टन। ये जो लुइस हैमिल्टन हैं इन्हें विंडसर कैसल नाइटहुड में आपका जो नाइटहुड उपाधि होती है वो प्रदान की गई है। याद रखिएगा इन्हें प्रिंस ऑफ वेल्स ने, प्रिंस ऑफ वेल्स ने ये सम्मान दिया है। इसके अलावा तीन लोगों को और ये सम्मान प्रदान किया गया है, तो उनके नाम की बात कर लें। पहला नाम जैक ब्रभम, दूसरा स्टर्लिंग मास और तीसरा नाम जैकी स्टीवर्ट। और याद रखिएगा, ये जो लुइस हैं, ये खेल प्रतिस्पर्धा करते हुए सम्मानित होने वाले इस सम्मान से, नाइटहुड से पहले व्यक्ति हैं। नेक्स्ट, सुनील गावस्कर। जो सुनील गावस्कर हैं, इनको स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट ने फेडरेशन ऑफ इंडिया मेडल प्रदान किया गया है। और अगर आप एस जे एफ आई, यही जो आपका संस्था है, इसके नाम की बात हो रही है, की स्थापना की बात करें तो कब हुई थी? 27 फरवरी 1976 को। और कहाँ पर हुई थी? कलकत्ता में। नेक्स्ट है सिमोन बिलेस। ये जो सिमोन बिलेस हैं, इन्हें एथलीट ऑफ द ईयर के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और याद रखिएगा, चार बार की जो ओलंपिक पदक विजेता हैं, टोक्यो ओलंपिक में एक रजत पदक और एक कांस्य पदक इन्होंने अपनी टीम को दिलाया है। तो टोटल ओवरऑल चार बार इन्होंने पदक जीते हैं। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री मोदी जी। याद रखिएगा, इन्हें एक पुरस्कार देश के द्वारा प्रदान किया गया है, सम्मान बोल सकते हैं आप, नाम उस जो सम्मान है उसका नगदग पेल जी खोरलो। याद रखिएगा, ये भूटान के द्वारा प्रदान किया गया है और ये जो आपका सम्मान है ये भूटान का सर्वोच्च सम्मान है। और ये रिसेंटली की न्यूज़ है आपकी, तो पीएम मोदी को भूटान देश का सर्वोच्च सम्मान नगदग पेलजी खोरलो। नेक्स्ट है एलॉन मस्क। एलॉन मस्क को टाइम्स मैगजीन द्वारा पर्यावरण ऑफ द ईयर अवार्ड प्रदान किया गया है। याद रखिएगा, जो एलॉन मस्क हैं, इनकी कंपनी जो टेस्ला है, कंपनी का नाम टेस्ला, एक ट्रिलियन डॉलर आपकी कंपनी बन गई है। और याद रखिएगा, अब ये जो एलॉन मस्क हैं वो दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में से एक हैं। और 2020 में यही जो आपका सम्मान था, ये आपका जो बाइडन और कमला हैरिस को प्रदान किया गया था। नेक्स्ट है नाम अजीज प्रेमजी। याद रखिएगा, जो अजीज प्रेमजी हैं इनको doctor Ida S Scudder humanitarian oration award प्रदान किया गया है। और ये आपके किस संस्था के संस्थापक हैं? तो विप्रो इसके अध्यक्ष भी हैं और अजीज प्रेमजी फाउंडेशन के आपके संस्थापक भी हैं। तो इनको मिला इस वर्ष का ये सम्मान। नेक्स्ट है हरनाज सिंधु। हरनाज सिंधु ने आपकी जो मिस यूनिवर्स की प्रतियोगिता है सबसे मेन पॉइंट, ये जो हरनाज संधू हैं आपकी भारत देश की हैं और इस पदक को जीतने वाली ये तीसरी महिला बनी है। सत्तरवीं मिस यूनिवर्स का खिताब इन्होंने जीता है। अगर आपसे पूछा जाए सेकंड नंबर पे कौन सी प्रतियोगिता रही तो नाम उनका नादिया फरेरा और किस देश की हैं तो पैराग्वे की। और थर्ड नंबर पे कौन सी प्रतियोगिता रही, नाम उनका लालेता मसवाने और ये किस देश की हैं आपकी, साउथ अफ्रीका। और भारत ने 21 साल पहले ये आपका खिताब जीता था, उसके बाद से अब जाकर 2021 में भारत इस खिताब को जीत पाया है। नेक्स्ट है नीना गुप्ता। नीना गुप्ता ने रामानुजन पुरस्कार 2021 जीता है और याद रखिएगा ये कोलकाता में प्रेजेंट टाइम में कोलकाता में भारतीय सांख्यिकी विभाग में गणित की प्रोफेसर हैं और याद रखिएगा यह पुरस्कार प्राप्त करने वाली यह तीसरी महिला बनी है, नाम उनका नीना गुप्ता। नेक्स्ट है नाम बालकृष्ण दोषी। ये जो आपके बालकृष्ण दोषी हैं ये एक वास्तुकार हैं और इन्हें R B I I R I B A ने रॉयल गोल्ड मेडल से सम्मानित किया है। याद रखिएगा ये जो पुरस्कार है ये 1848 से लगातार प्रदान किया जाता है। तो नाम उनका बालकृष्ण दोषी, जो आर्किटेक्ट हैं, R I B A royal gold medal से सम्मानित। नेक्स्ट है रूपेश गोयल। रूपेश गोयल ने यंग जियो स्पेशल साइंटिस्ट पुरस्कार जीता है और याद रखिएगा इन्हें एक स्वर्ण पदक प्रदान किया गया है। और ये जो पुरस्कार है आपका ये 35 साल से कम जो वैज्ञानिक होते हैं उनको प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट नाम है नीलमणि फूकन जूनियर और दामोदर मौजी। याद रखिएगा ये जो दो नाम हैं आपके नीलमणि फूकन जूनियर और दामोदर मौजी, इन्हें छप्पनवा और सत्तावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये जो पुरस्कार है आपका ज्ञानपीठ, इसकी स्टार्टिंग हुई थी कब से, 1961 से, और ये केवल भारतीय लेखकों को दिया जाता है जो इंग्लिश और हिंदी में आपका लेखन करते हैं। तो छप्पनवा जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है नीलमणि फूकन को और सत्तावनवा दामोदर मौजी को। नेक्स्ट है निखिल श्रीवास्तव। निखिल श्रीवास्तव को स्प्रियन फोयस अवार्ड मिला है। याद रखिएगा ये जो प्रेजेंट टाइम में कैलिफोर्निया है वहाँ की यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं और पाँच हज़ार डॉलर का यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। नेक्स्ट है नाम निजामुद्दीन बस्ती परियोजना। ये जो आपकी बस्ती परियोजना है इसने हाल ही में दो यूनेस्को विरासत पुरस्कार जीते हैं और याद रखिएगा किस जगह स्थित है ये परियोजना आपकी, दिल्ली में। इस परियोजना के तहत जो आपकी सूफी संत औलिया की चौदहवीं शताब्दी के मकबरे और आसपास से 20 से अधिक जो ऐतिहासिक इमारतें हैं उनको ये सब मिला के आपको नजीमुद्दीन जो परियोजना है उसमें शामिल किया जाता है। नेक्स्ट है एथलीट अंजू बॉबी जॉर्ज। याद रखिएगा इन्हें woman of the year award प्रदान किया गया है और क्यों प्रदान किया गया है, 2016 में इन्होंने गर्ल्स के लिए एक खेल अकादमी का आरंभ किया था और 2003 में लंबी कूद में इन्हें कांस्य पदक मिला था। नेक्स्ट है वी प्रवीण राव। 2017 और 2019 अर्थात आपका दो साल के लिए इनको सातवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये जो आपका सातवां वर्ड है ये आपको जरूर याद रखना है। वी प्रवीण राव को सातवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार। नेक्स्ट है लियोन मेसी। याद रखिएगा ये जो लियोन मेसी हैं ये किस देश के हैं, तो अर्जेंटीना से आपके ये खेलते हैं और इन्हें सातवां बैलन डी ओर पुरस्कार मिला है। याद रखिएगा इन्होंने 48 मैचों में कुल 38 गोल किए हैं। Next doctor S K Sohan Roy, knighthood of part Gulfa से सम्मानित होने वाले ये पहले भारतीय बने हैं। ये जो पुरस्कार है ये पर्यावरण के क्षेत्र में, इन्वायरमेंट में आपका जो बहुत अच्छा काम करते हैं उनको प्रदान किया जाता है। तो इस वर्ष ये मिला डॉक्टर एस के सोहन राय को और नाम उसका नाइटहुड ऑफ पार्ट गुल्फा। नेक्स्ट है प्रथम एनजीओ। जो प्रथम एनजीओ है हमारे यहाँ शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करता है। याद रखिएगा इन्हें इस वर्ष इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है और शिक्षा की गुणवत्ता के क्षेत्र में इनके कई सारे सर्वे भी आते हैं। उन्नीस सौ पंचानवे में दो लोगों ने मिलकर इसकी स्थापना की थी और नाम की बात करी जाए तो पहला नाम फरीदा लांबे और दूसरा नाम माधव चाहवाड़। तो इस वर्ष प्रथम एनजीओ को इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021। नेक्स्ट है नाम Anita Desai. Tata literature live life time achievement पुरस्कार मिला है और याद रखिएगा इन्हें पद्मश्री और पद्म भूषण से सम्मानित किया जा चुका है। याद रखिएगा इनकी जो लैंग्वेज है राइटिंग की वो आपकी कौन सी है? अंग्रेजी। नाम उनका अनीता देसाई। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नोबल पुरस्कार 2021। जो नोबल है इस बार आपके सबसे पहला कि शांति के क्षेत्र में जो नोबल पुरस्कार 2021 में प्रदान किए गए हैं वो किनको किनको प्रदान किए गए हैं। तो इस वर्ष जो शांति का क्षेत्र है नोबल पुरस्कार मारिया रेसा और दमित्री आंद्रेविच मुरातोव को प्रदान किया गया है और इन दोनों को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की सुरक्षा के लिए सम्मानित किया गया है। याद रखिएगा दोनों ही लोग जो हैं वो आपके रिपोर्टर हैं इस सम्मान से सम्मानित होने वाले मारिया रेसा और दमित्री आंद्रेविच मुरातोव। नेक्स्ट नाम है चिकित्सा के क्षेत्र में नोबल 2021 में अमेरिका के जो वैज्ञानिक हैं आपके डेविड जूलियस और अर्देम पटापाउटियन, इन दोनों लोगों को चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। और ये जो आपके दोनों लोग साइंटिस्ट हैं इन्होंने तापमान और स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की अपनी खोज के लिए ये पुरस्कार जीता है। दोनों ही जो आपके प्राइज विनर हैं इनको बताया गया कि दोनों ने ही दर्द निवारक दवाओं के मार्ग प्रशस्त कर सकती हैं और इन खोजों को समझने में मिलती है कि कैसे गर्मी, ठंड, यांत्रिक बल तंत्रिका आवेग को शुरू करते हैं और मनुष्यों को दुनिया समझने और अनुकूलित करने की अनुमति देते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी है आपकी भौतिकी। भौतिकी के क्षेत्र में, फिजिक्स के क्षेत्र में नोबल जो है 2021 में किसे मिला? तो ये जो आपका नोबल है इस बार जापान, जर्मनी, इटली के तीन वैज्ञानिकों को प्रदान किया गया है। पृथ्वी की जलवायु की भौतिक मॉडलिंग, परिवर्तनशीलता की मात्रा निर्धारित करने और ग्लोबल वार्मिंग की मजबूती से भविष्यवाणी करने के कारण इनको ये प्राइज़ मिला है। अगर नाम की बात करी जाए तो स्क्यूकुरो मानेबे, क्लाउस हासेलमैन और जो साथ में है तीसरे जियो जीरो पारिसी को प्रदान किया गया है। टोटल तीन लोगों को ये इस कैटेगरी में प्रदान किया गया है।
नेक्स्ट है साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार। जो तंजानिया देश है वहाँ के एक उपन्यासकार आपके नाम उनका अब्दुल रज्जाक गुरनाह को साहित्य का नोबेल 2021 प्रदान किया गया है। और याद रखिएगा जो अब्दुल रज्जाक गुरनाह हैं इनको उपनिवेशवाद के प्रभाव, संस्कृति और महाद्वीपों के बीच की खाई में जो शरणार्थी होते हैं उनके भाग्य का जो तरीका होता है जीने का, ट्रैवलिंग होती है एक दूसरे दूसरे देश या एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप, उनके बारे में इन्होंने लिटरेचर लिखा था। तो नाम उनका अब्दुल रज्जाक गुरनाह और देश का नाम अब ज़्यादा पूछा जाता है तो नाम उस देश का तंजानिया। नेक्स्ट, इकोनॉमिक्स की कैटेगरी में अर्थशास्त्र में तीन अर्थशास्त्रियों को मिला, नाम उनका डेविड कार्ड, जोशुआ अंग्रिस्ट और गुइदो इम्बेंस। इन तीनों लोगों को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और एक आपकी कैटेगरी रह गई है केमिस्ट्री। तो केमिस्ट्री में इस बार जो सम्मान मिला है, नाम उनका पहले बेंजामिन लिस्ट और दूसरा नाम है डेविड मैकमिलन। तो इन दोनों ही लोगों को केमिस्ट्री में आपका यह नोबेल पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पद्म पुरस्कार 2021। इस बार जो पद्म पुरस्कार हैं वो टोटल 119 लोगों को प्रदान किए गए हैं, जिनमें से याद रखना है आपको टोटल सात पद्म विभूषण हैं, दस पद्म भूषण हैं और 102 पद्मश्री पुरस्कार हैं। तो इनका टोटल है देखिए सात, दस और 102, टोटल 119। वर्ष 2021 के जो पद्म पुरस्कार हैं इनमें कुल महिलाओं की संख्या आपसे पूछी जाए तो टोटल 29 महिलाएँ शामिल हैं। और अगर विदेशी श्रेणी की बात करें तो टोटल मिला के आपकी हर कैटेगरी के टोटल 10 लोगों को पुरस्कार प्रदान किया गया है। 16 लोग ऐसे थे जिन्हें मरणोपरांत यह पुरस्कार प्रदान किया गया है और इस बार एक व्यक्ति ऐसे थे जो ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर हैं आपके, उनको यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। और आपको याद रखना है वर्ष 2021 में जो पद्म पुरस्कार हैं, जापान के पूर्व पीएम शिंजो आबे, जो सिंगर हैं एसपी बाला सुब्रमण्यम मरणोपरांत, तरुण गोसाई मरणोपरांत, रामविलास पासवान मरणोपरांत और सुमित्रा महाजन जी जैसे नाम शामिल हैं। अब बढ़ते हैं लिस्ट पर आगे। सबसे पहले पद्म विभूषण पाने वाले व्यक्ति, वे व्यक्ति जिन्हें पद्म विभूषण मिला है तो पहले नंबर पे जापान के पूर्व पीएम शिंजो आबे, किस क्षेत्र में मिला? पब्लिक अफेयर्स में।
दूसरा नाम एसपी बाला सुब्रमण्यम मरणोपरांत कला के क्षेत्र में। सुदर्शन साहू कला से रिलेटेड हैं। बीबी लाल पुरातत्व विभाग से आपके। नेक्स्ट मौलाना वहीउद्दीन खान अध्यात्मवाद। डॉक्टर मुनप्पा हेगड़े मेडिसिन चिकित्सा। नरिंदर सिंह कपानी विज्ञान और इंजीनियरिंग। तो ये टोटल नाम हो गए आपके सात। आगे बढ़ते हैं, पद्म भूषण वाले व्यक्तियों की बात करते हैं जिन्हें यह सम्मान मिला है। तो इसमें सबसे पहला नाम असम के पूर्व मुख्यमंत्री तरुण गोगोई पब्लिक अफेयर्स में, पूर्व लोकसभा अध्यक्ष Sumitra Mahajan public affairs. Next नाम नृपेंद्र मिश्रा सिविल सेवा, पूर्व केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान, इन्हें याद रखिएगा मरणोपरांत दिया गया है। धर्मगुरु आपके कबले सादिक मरणोपरांत और किससे संबंधित थे? अध्यात्मवाद से। नेक्स्ट कृष्णन नायर शांत कुमारी किस क्षेत्र से थे आपके? कला से। नेक्स्ट है चंद्रशेखर कंबारा साहित्य और शिक्षा से रिलेटेड थे आपके। केशुभाई पटेल मरणोपरांत इनको भी दिया गया, कहाँ से रिलेटेड थे आपके? पब्लिक अफेयर्स से। रजनीकांत देवीदास व्यापार और उद्योग से संबंधित थे। तरल तरलोचन सिंह पब्लिक अफेयर्स से। अब बात करते हैं पद्म पुरस्कार की। जो पद्म पुरस्कार हैं, सबसे पहले याद रखना आपको, देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से एक पद्म पुरस्कार टोटल तीन कैटेगरी में प्रदान किए जाते हैं, पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। ये पुरस्कार विभिन्न विषयों और गतिविधियों के क्षेत्रों में, जैसे कला है, सामाजिक कार्य है, सार्वजनिक मामले हैं, विज्ञान है, इंजीनियरिंग है, व्यापार है, उद्योग है, चिकित्सा, साहित्य, शिक्षा, खेल, नागरिक सेवा इत्यादि कैटेगरी में प्रदान किए जाते हैं। तो इन कैटेगरी का नाम भी आपको दिमाग में रखना है। और जो पद्म विभूषण हैं वो असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए, पद्म भूषण उच्च क्रम की विशिष्ट सेवा के लिए और पद्मश्री किसी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए प्रदान किए जाते हैं। याद रखिएगा, उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किए गए इन पुरस्कारों की घोषणा प्रत्येक वर्ष जो नॉर्मली आपका कब होता है, गणतंत्र दिवस के दिन इनको प्रदान किया जाता है, घोषणा की जाती है। राष्ट्रपति द्वारा ये पुरस्कार जो हैं राष्ट्रपति भवन में हर साल मार्च और अप्रैल के आसपास एक कार्यक्रम में प्रदान किए जाते हैं। पद्म जो पुरस्कार हैं मरणोपरांत भी प्रदान किए जाते हैं। लिस्ट आपके सामने ऊपर थी जिसमें कई लोगों को मरणोपरांत भी मिला है। और याद रखिएगा ये पुरस्कार विदेशी नागरिकों को भी प्रदान किए जाते हैं। जो पद्म पुरस्कार हैं, पद्म विभूषण हो चाहे पद्म भूषण हो चाहे पद्मश्री, देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में से शामिल हैं। और पद्म विभूषण, पद्म भूषण भारत रत्न के बाद देश के क्रमशः दूसरे और तीसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान हैं।
तो ये हमारी पद्म भूषण की लिस्ट हो गई और प्राइस का एक टॉपिक हो गया। वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोग हमसे जुड़ सकें। और कमेंट बॉक्स में आप ये भी बता सकते हैं कि अगला टॉपिक आपको कौन सा चाहिए, किस टॉपिक पर चाहिए, तो उसके लिए वीडियो आपको बहुत जल्द मिल जाएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सर्च नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप डायरेक्ट यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं EARTH GS by SAURABH KUSHWAHA और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे telegram_link पर ज़रूर जुड़ जाइए ताकि आपको इन सब वीडियोस के पीडीएफ भी मिल जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।